एंगिनर फिश समुंदर में रहने वाली सबसे रह सिमय और रहर फिश है जिसकी दोसों सो भी ज्यादा प्रजातिया पाई जाती है जो ज्यादा तर अटलांटिक और अंटाटिक मासागरों में 800 फिट की गईराय में पाई जाते हैं इन मचली और में फिमेल की बॉड़ी में एक बायो लुमिनियस पाट होता है जिससे एसका कहा जाता है ये पाट उनके सिर्ज से सामने की तरफ लिकला हुआ होता है जिसकी मदद से वो अपने शिकार को अपनी तरफ आतरशित करते हैं और बीविल सीजन में में मेल को गुंड़ने में भी इसका इस्तमाल करते हैं एक मेल एंगलर फिश का साइस फिमेल की तिनना में काफी छोटा होता है और मीटिंग की दोरान फिमेल की बॉड़ी को वो काट लेता है और पकड़े रहता है वो तब तक female को इस तरह से पकड़े रखता है जब तक उन दोगे की body आपस में जूड़े नहीं जाती इनका skin आपस में blend हो जाता है और इनके blood vessel भी एक साथ जूड़ जाते है जिससे male blood के जरीए female के शरीर से सबी निंट्रेंट सासिल करता रहता है इसके बाद दीरे दीरे male की body में से कुछ internal और गवन आखे और face गायव हो जाते है समय के साथ साथ male की body का size दीरे दीरे छोटा हो जाता है और आखिर में वो बस एक mask का तुकड़ा बन कर रह जाता है इस हालत में वो female की body के बिना सर्वाइब नहीं कर सकता और female अपनी शरीर और 6-7 male को जोड़ सकते है